तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं इंजीनियरिंग की। और अगर आप इंजीनियर बनना चाह रहे हैं या जानकारी चाह रहे हैं किसी भी कॉलेज की, कोर्स की या करियर से जुड़ी, तो बिल्कुल सही जगह पे है। आप चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ये सारी जानकारी आपको इसी चैनल पर मिल पाए। फिलहाल आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं साउथ इंडिया की बात कर रहे हैं और साउथ इंडिया में तमिलनाडु के चेन्नई में स्टैब्लिश्ड ये यूनिवर्सिटी है, डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी, और बहुत सारे बच्चे प्रेफर करते हैं वहाँ से एडमिशन लेना। लेकिन क्या है खास उसके पीछे की वजह जो है वो हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। ज़रूरी नहीं कि यहाँ पे हर एक चीज़ खास हो, यहाँ ऑप्शंस लिमिटेड भी हो सकते हैं, नाम पुराना भी हो सकता है, एफिलिएशन भी ऑप्शन हो सकते हैं और बहुत सारे ऐसे अलग अलग चीज़ें हो सकती हैं जिनके बेसिस पे बच्चे प्रेफर करते हैं एडमिशन लेना। और अगर आप भी अपनी प्रोफाइल पे बेस्ड चाह रहे हैं कि बेस्ट क्या होगा, कौन सा कॉलेज, कौन सा कोर्स, कौन से करियर से जुड़ी ऐसी चीज़ है जो मुझे बूम ला सकती है मेरे करियर पे, तो इन सारी जानकारी के लिए नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म भी मिल जाएगा जिसके बेसिस पे आप जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। यहाँ हम बात जो कर रहे हैं एच आई टी एस की बात कर रहे हैं, Hindustan Institute of Technology and Science, Chennai Tamil Nadu में स्टैब्लिश्ड ये डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी है और समय के साथ साथ इन्होंने अपने आप को थोड़ा सा अच्छी कंडीशन में लेके आया है। इनका नाम वहाँ पे चेन्नई में बहुत सारे बच्चे जानते हैं और इन्होंने अच्छे खासे प्लेसमेंट्स, मतलब वहाँ के लेवल के हिसाब से, हर चीज़ ऐसी नहीं होती कि बहुत ही अच्छे करोड़ों के पैकेजेस दे रहे हैं, लेकिन ठीक है वहाँ के बच्चों के हिसाब से ठीक ठाक बोला जाता है। तो चलिए देख लें, सबसे पहले तो इसके स्टैब्लिशमेंट की बात करें, डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी है, 1956 का जो एक्ट था उसके बेसिस पे इसको स्टैब्लिश किया गया। ये हर जगह आपको पता ही हो जाता है, ये सारे के सारे कोर्सेज कराता है। चूंकि डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी है और यूनिवर्सिटी होने के नाते इनके पास बहुत सारे ऑप्शंस हो जाते हैं, एफिलिएशंस हो जाते हैं जिनमें ये अलग अलग कोर्सेज कंडक्ट करा सकते हैं। लेकिन हम जो बात कर रहे हैं वो इंजीनियरिंग कोर्सेज की बात कर रहे हैं, सो हम बीटेक पे ही यहाँ फोकस करने वाले हैं, या फिर हो सकता है यूजी, पीजी और पीएचडी लेवल के ये इंजीनियरिंग प्रोग्राम भी कंडक्ट कराते हैं। सो हम बेसिक लेवल से स्टार्ट करेंगे यहाँ पे। और भैया इनके प्लेसमेंट के लिए अलग अलग रिकॉर्ड्स इन्होंने बनाए हुए हैं, हालांकि सी एस आई डी वाले थोड़े से ज़्यादा ही रिकॉर्ड्स हैं, बाकी तो सब ठीक ठाक है। हाईलाइट्स देखें, 1985 में स्टैब्लिश्ड ये यूनिवर्सिटी है डीम्ड टू बी, ठीक है, और नैक का एफिलिएशन भी मिला है, मतलब नैक के द्वारा इनको ग्रेड दिया गया है, साथ ही साथ ए आई सी टी अप्रूवल है और यू जी सी का रिकॉग्निशन है। तो भैया ये सारी चीज़ों के बेसिस पे टेक्निकल कोर्सेज कंडक्ट करा सकते हैं। इसके बाद ये अलग अलग प्रकार के courses U G, P G, P H D, diploma, certification, ये सारे टाइप ऑफ कोर्सेज जो हैं अवेलेबल आपको यहाँ यूनिवर्सिटी में मिल जाने वाले हैं। सिलेक्शन के क्राइटेरिया की बात करें तो चूंकि तमिलनाडु में है तो टी एन ई ए के बेसिस पे इंजीनियरिंग एडमिशन जो तमिलनाडु का आ, होता है उसके बेसिस पे आपको एडमिशन मिल जाता है। अदरवाइज कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशंस भी है जहां पे मेरिट के बेसिस पे आपको एडमिशन मिल जाता है। तो दोनों ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं, मेरिट और एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बेसिस पे। और यहाँ पे चूंकि ये डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी खुद का एक अपना एंट्रेंस एग्जामिनेशन ये कंडक्ट करवा लेते हैं, H I T S triple E, है ना। हाँ, उसके अलावा यहाँ पे हाँ हिट्स कैट भी होता है और बाकी टी एन ई ए के बेसिस पे भी एडमिशन आपको मिल जाता है। तो ये ऑप्शंस हैं आपके पास यहाँ एडमिशन के, डायरेक्ट भी एडमिशन ले सकते हैं मैनेजमेंट कोटा पे जाके। हाईलाइट्स में आगे हम बात करें और कौन-कौन से स्कोर्स ये एक्सेप्ट करते हैं इनके खुद के एग्जामिनेशन के बेसिस पे। उसके अलावा तो बहुत सारे एग्जाम जो होते हैं, नाटा का होता है, CAT, MAT, XAT, C MAT और इस टाइप के जितने भी एग्जाम है गेट वगैरह के, तो उनके बेसिस पे भी आपको एडमिशन यहाँ पे मिल जाता है उनके स्कोर के बेसिस। जेई मेंस के स्कोर पे भी आपको एडमिशन मिल जाएगा, बिल्कुल बेफिक्र रहिए इन सारी चीज़ों को लेके। हाँ, एप्लीकेशन जो मोड है वो आपको ऑनलाइन ही फिल करना होगा और फीस वगैरह जो है वो एप्लीकेशन फ़ी का जो चार्ज है रजिस्ट्रेशन का वो आपको देना हो जाता है। रिक्रूटर्स तो हम आगे बात करेंगे, लेकिन हाँ इनके टॉप रिक्रूटर्स में सी एस I T वाले ही जितने रिक्रूटर्स हैं या बोल सकते हैं कंपनीज हैं, एम एन सीज़ हैं इंडिया वाली विदेशों की, वो आके बच्चों को यहाँ प्लेस करके ले जाती है। फैसिलिटीज़ तो एक अच्छी यूनिवर्सिटी जो प्रोवाइड कराती हैं, बेसिक यूनिवर्सिटी के तौर पे या बेसिक फैसिलिटीज़ के तौर पे सारी आपको वो फैसिलिटी यहाँ मुहैया हो जाएंगी। जैसे हॉस्टल की बात करें, लेबोरेटरीज़ की बात करें, वो सारी की सारी बैंकिंग फैसिलिटी, एटीएम और हाँ आईटीसी नेवल लैब वगैरह, क्लासरूम हो जाएंगे सारे के सारे, फुल्ली फंक्शन, वाईफाई कैंपस, ये सारी चीज़ें आपको एज अ फैसिलिटी के नाम पर जिनका पैसा ये लेंगे वो <laughs> आपको मिलने वाली है। चलिए ब्रांचेस की बात कर लें इंजीनियरिंग की, तो बहुत सारी ऐसी ब्रांचेस भी ये स्पेशलाइजेशन से बी कराते हैं या बी टेक कराते हैं जो कि हर जगह अवेलेबल नहीं होती, कम ही जगह अवेलेबल है। एरोनॉटिकल हो गया, chemical, civil, automobile, information technology, computer science, mechanical, electrical, electronics, mechatronics, तो ये ऐसी ब्रांचेस हैं जो कि ये आपको ऑप्शंस प्रोवाइड करा रहे हैं यहाँ से। एडमिशन की प्रक्रिया हमने डिस्कस कर ही ली थी भाई, दोनों प्रकार से, मेरिट बेस्ड और एंट्रेंस बेस्ड आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं जिनके बेसिस पर एडमिशन आप ले सकते हैं। और उसके बाद जो फीस है वो क्राइटेरिया इंपॉर्टेंट है, फीस स्ट्रक्चर जो है इनका थोड़ा सा तगड़ा है, चूँकि नाम इस प्रकार से इनने कमा लिया है अपने आप में एक्सपीरियंस के बेसिस पे, और उसके कारण लगभग दो ढाई लाख का एक फ़ीस स्ट्रक्चर पर ईयर का यहाँ पे पड़ जाता है। तो वो एक अच्छा खासा महंगा स्ट्रक्चर बोला जा सकता है, क्योंकि यहाँ और भी ऐसे ऑप्शंस हैं। तमिलनाडु की ही बात कर लें या चेन्नई की ही बात कर लें, हमने भी वीडियोस बनाए बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस के जो कि अच्छे ऑप्शंस आपकी प्रोफाइल पर हो सकते हैं। और अगर आप जानना चाह रहे हैं तो एक बार प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म फिल ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको उसके बेसिस पे जानकारी प्रोवाइड कर दी जाए। यहाँ प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स देखें तो भाई बहुत अच्छे तो नहीं बोल सकते, लेकिन ठीक है यार, 115 कंपनीज जो है पार्टिसिपेट करी थी लास्ट टू लास्ट ईयर। इसके बाद चार सौ सैंतीस बच्चों को ऑफर दिया गया था प्लेसमेंट, मतलब उनका फाइनली हो गया था। परसेंटेज की बात करें यहाँ पे तो 88.8% है। मतलब मुझे जो अच्छाई लगी वो ये कि 100% नहीं बोल दिया इन्होंने, क्योंकि बहुत सारे इंस्टीट्यूशन 100% बोल देते हैं जो कि होता नहीं है, और सच्चाई यही है, इसीलिए ये अच्छाई है कि इन्होंने अपने एक्चुअल रिकॉर्ड्स बताए हुए हैं। और हाईएस्ट सी टी सी पंद्रह एल पी ए का गया है और वो भी सी एस I T वाली कंपनी गई है, तो इसमें कुछ नहीं। टॉप रिक्रूटर्स में आप देखेंगे तो वही आपको सारे टेक्नोलॉजीज़ वाले IT field के या सॉफ्टवेयर फील्ड की कंपनीज ही मिलने वाली हैं जो कि अच्छे पैकेजेस पे बच्चों को लेके चले गए हैं। वही अब फैसिलिटी हमने देखी ली थी, हाई टेक लैब्स हैं और ये वो फलाना ढिमाका, transportation, bank, ATM, seminar hall, vehicle की व्यवस्था, ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी, ये ये सारी फैसिलिटी जो कि बेसिक फैसिलिटीज़ है। मैं कई बार आपको अलग-अलग वीडियोस में, अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस के वीडियो में बता चुका हूँ कि इनके नाम पे ये पैसा ले लेते हैं भाई। वैसे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में भी ये सारी सुविधाएं रहती हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, और ये बेसिक फैसिलिटी कहलाती हैं, ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। सो बहुत अच्छा तो इनको हम नहीं बोल सकते। इनकी अगर अलमनाई स्ट्रक्चर की बात करें, नेटवर्क की बात करें, तो बहुत सारे अलमनाइज जो हैं वो फिल्म इंडस्ट्रीज़ में देखने को ज़्यादा मिलेंगे आपको, चाहे एक्टर हो, एक्ट्रेस हो, हाँ मॉडल हो, इस टाइप के आपको अलमनाइज मिल जाएंगे। आप वैसे भी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके देखेंगे तो आपको वो ज़्यादा मिलेंगे। बाकी कोई अच्छी अच्छी कंपनीज़ में सीईओ या फाउंडर या को फाउंडर टाइप की अभी तक एलमनाई स्ट्रक्चर इनके ज़्यादा दिखे नहीं है। तो ऑल एंड एवरेज हम ऐसा बोल सकते हैं कि भाई ये यहाँ पे थोड़ी पढ़ाई लिखाई के साथ साथ मौज मस्ती की व्यवस्थाएं भी हैं और आगे के करियर ऑप्शंस आप बना सकते हैं। भाई इंजीनियरिंग का व्यक्ति जाके एक्टर बन गया तो ये तो थोड़ा सा अलग ही है ना, तो बढ़िया है। ऑल एंड ऑल यहाँ मेरे ख्याल से इतना काफ़ी है इस इंस्टीट्यूशन के लिए, जिसको Hindustan Institute of Technology and Science Chennai Tamil Nadu का इंस्टीट्यूशन था। और आपको अगर यहाँ एडमिशन लेने का या इसकी जानकारी का था तो ये पूरी जानकारी जो आपके काम की है वो तो मैंने आपको प्रोवाइड कराई दी। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि और ऑप्शंस हो सकते हैं, अच्छे ऑप्शंस हो सकते हैं आपकी प्रोफाइल पे क्या बेस्ट होगा ये भी हम बता सकते हैं। कैसे बता सकते हैं, नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म आपको मिल जाएगा जिसको फिल करके आप जानकारी वगैरह ले सकते हो। मिलेंगे अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ, अगले इंस्टीट्यूशंस के बारे में या फिर अगले कॉलेज के रिव्यू के बारे में। चलिए तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel. And do not forget to like, share and subscribe.